हेलो my YouTube family, नमस्कार। मैं शिखा अपनी वीडियो में आप लोगों का मोस्ट वेलकम करती हूँ। आप देख पा रहे हैं यहाँ पे हम bobi fryums बनाए हैं। फिंगर फ्राइमर्स बोलते हैं, नल्ली बोलते हैं, फोपी बोलते हैं, सब जगह अलग अलग इसको बोलते हैं। बहुत ही इजी ट्रिक से बनाए हैं। इसके लिए हमने सूजी लिया है। सूजी मोटी वाली हमारी है, इसलिए हम इसको ग्राइंड करेंगे, इसका पाउडर बनाएंगे। बहुत ज़्यादा पाउडर नहीं होना चाहिए, वैसे भी चलेगा मोटा भी, लेकिन बहुत ज़्यादा मोटी वाली सूजी है। थोड़ा सा एक दो बार मिक्सी में घुमा लीजिए। ढाई सौ ग्राम हमारा सूजी है। इसके लिए हम एक लीटर यहाँ पे पानी लेंगे। आप हमेशा रेशियो नाप के ही लें। यहाँ पे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। एक टीस्पून यहाँ पे रिफाइंड ऑयल डालेंगे। और जब पानी बॉयल होने लगे तो हम थोड़ा थोड़ा करके सूजी को इसमें मिक्स करेंगे। इस तरह से सूजी तुरंत ही पानी पी लेती है। और इसको लो फ्लेम पे हम इस तरह से चलाएंगे। यहाँ पर फ्लेम हमको लो ही रखना है। और इस तरह से थोड़ी देर तक हम इसको चलाते रहेंगे ताकि सूजी हमारी पक जाए। और देख पा रहे हैं सूजी डबल हो गई है, पानी सूख गया एकदम से इसमें। इस तरह से चलाते हुए हम नीचे पकड़ने नहीं देंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। इस तरह से बनाएंगे हम, बहुत ही अच्छा और बहुत ही हेल्दी नली बनके तैयार होगा। बच्चे बहुत ही पसंद से खाते हैं और डेली मांगते हैं बच्चे ये सब चीज़ें। थाली में हम थोड़ा सा ऑयल ग्रीस करेंगे और यहाँ पे सूजी को हम निकालेंगे। थोड़ा सा ठंडा करके हम हाथों से इसको मसलेंगे। सभी सूजी को हम निकाल लेंगे इस तरह से। हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगा के हम इसको अच्छे से आटा जैसे गूँथते हैं उसी तरह से हम इसको गूँथेंगे। थोड़ा ठंडा हो जाएगा। बेबी फ्रायर जो आता है मार्केट में वो मैदे का आता है और मैदा हमारे हेल्थ के लिए अच्छा नहीं होता, इसलिए हम सूजी से बनाएंगे घर पे, जो हमारे बच्चों के हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है। सूजी हम सूजी हमारे हेल्थ के लिए अच्छी होती है, इसलिए हम सूजी से बनाएंगे, जिससे बच्चे खाएं, नुकसान भी ना करें। और बच्चे खाएंगे ज़रूर, मानेंगे नहीं। ये सब चीज़ें बच्चों को तो डेली चाहिए।
इस तरह से हम गूँथ के एकदम स्मूथ कर लेंगे डो को। जैसे रोटी का आटा बना लगाते हैं, इस तरह से हम आटा लगा लेंगे। और इसमें कलर आप डालना चाहें तो ऑप्शनल है, आप कलर डाल भी सकते हैं, नहीं भी। यहाँ पे हम ग्रीन कलर थोड़ा सा डालेंगे और थोड़ा सा ऑरेंज कलर अलग से मिलाएंगे। थोड़ा थोड़ा डो अलग अलग करके हम तीन तरह के बनाएंगे, तीन कलर में। गांठें बिल्कुल ना रहने दें। थोड़ा सा ऑरेंज कलर भी मिलाएंगे। बच्चे ज़्यादा कलरफुल ही खाना पसंद करते हैं क्योंकि मार्केट में कलरफुल ही मिलता है। आप वाइट बना के देंगे तो बच्चे थोड़ा सा कम पसंद करेंगे और जान भी जाते हैं कि घर का है। इस तरह से आप कलरफुल बनाएंगे तो जान नहीं जान पाएंगे और बच्चे बहुत पसंद से खा लेते हैं ये सब चीज़ें। इस तरह से हम लगा लेंगे, थोड़ा सा भी चिपकता नहीं है, बेलने में बहुत ही आसानी लगता है। आप इस तरह से करके रख लीजिए। चलिए बेलते हैं। थोड़ा सा ऑयल लगा के इस तरह से डिब्बी का ढक्कन इस तरह से आता है, डब्बा छोटा छोटा, आप इस तरह से ले सकते हैं कोई भी पाइप। और ये तो होम्योपैथी दवा आती है, इसका शीशी है ये, धुल के अच्छे से साफ करके आप ले सकते हैं। इस तरह से बेल के एक रोटी की तरह इसको हम कट करेंगे। इस तरह से नाप लीजिए और साइज़ से अपना कट करके इस तरह से हम डब्बे पे लगा के देखेंगे। और डिब्बे पे थोड़ा सा हम तेल लगा देंगे, नाप के इस तरह से कट कर देंगे और चिपका देंगे अच्छे से, और ये आसानी से निकल जाता है। आप देख पा रहे हैं इस तरह से आसानी से निकल जाता है। इस तरह से सारे चिप्स को हम बना लेंगे। फ्रेंड्स, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए, अच्छे अच्छे कमेंट करिए और बताइए वीडियो आपको कैसी लगती है। इस तरह से हम सारे बेबी फ्राई बना के तैयार कर लिए हैं हर कलर के। इसको हम पंखे के नीचे भी सुखा सकते हैं, धूप में भी। पंखे के नीचे एक से दो दिन लगता है सूखने में, धूप में एक ही दिन में सूख जाता है। इस तरह से सूख के रेडी हो गया ये। चलिए इसको फ्राई करते हैं और देखते हैं।
इस तरह से 250 ग्राम सूजी में ढेर सारा बेबी फ्राई बनके तैयार हो गया है। आइए हम इसको फ्राई करके देखते हैं। देखिए जिस तरह से मार्केट में मिलता है उस तरह से ये फूल रहा है, डबल हो जा रहा है। और उसी तरह से करारा भी है, बहुत ही अच्छा बनके तैयार हुआ है। आप भी घर पे ट्राई कर सकते हैं बच्चों के लिए, बच्चों के हेल्थ के लिए तो थोड़ा सा मेहनत करना ही चाहिए ताकि बच्चे खुश भी रहें और उनका हेल्थ भी अच्छा रहे। आप देख पा रहे हैं कितना करारा बन के तैयार हुआ है। यहाँ पे हम थोड़ा सा फ्राई किए हैं, बाकी हम बाद में करेंगे, जब बच्चों की ज़रूरत होगी तो हम करके दे देंगे। वीडियो पूरी देखें तभी समझ में आएगा। वीडियो फुल वॉच करने के लिए thank you.